रेप पिडिता के घर म्रद मिला रेप का आरूपी, पिता का आरूप बेटे को मार कर लटकाया पिड़िता समझ छए लोगों पर हथिया का कीज़र शिफुरी के बदरवाज ठाना श्रेत्र के एक गाउं में रेप पिडिता के घर में एक यूबग का शौप मिला है जिस घर में यूवक का शब मिला है उसी घर की एक महिलानी यूवक के खिलाब दुश्कर्म का मामला दर्स कराया था यूवक के परिजनों ने रंजिशन यूवक की हत्या कर उसे फासी के फंदे पर लटकानी का आरूप लगाया है सूचना मिलने पमरता के परिजन यूवक के शब को लेकर थाने पहुँच के हैं पुलिस ने एक रेप पिडिता उसके पती और उसके भाई समय छे लोगों पर हत्या की धारों में मामला दर्स कर लिया है बड़ोखरा गाउं के रहने वाले कलियान सिंग पिता तरवर सिंग धाकर उम्रे 25 साल ने बताया कि उसका बीटा ब्रजिश धाकर उम्रे 35 साल रभिवार की देश राम खेट पर पानी देने के लिए गया हुआ था सुबे चार बजे गाउं के रहने वाले हरी वल्लब धाकर ने बताय कि गाउं के एक घर में ब्रजिश शिम्मत अवस्था में पड़ा हुआ है वहां जाकर दिखा तो घर के एक कमरे में दोनों दर्वाजे के तालिट लगे हुए थे ततका सूचना पुलिस को दी गए इसक क przysz के बाद कमरे में ब्रजिश का शवाजी के फचंदे पर लडगा हुआ मिला वठ्ध के पिट्या कलियान सिंग् AARON ुकसके बेटे को फोन कर खेथ में बुलाया गया उसके बाद इसकी हत्या कर शवाजी के फंदे पर लडगा दिया गया कि यह जो मिलता है वह आपके कौन है कि बच्चा मारा हुआ है क्या नाम इसका तो कैसे मोत हुग इनकी मैं बोलता रहा है साब बोई भाई पर शेत्र लग बात वरिए जलाल के शेत्र लग बात अच्छ तो आई राज खे कि मिला अपको भाई कि मकान मैं किसकी मतार कि परजमान कि ने जब यंद्स चल दीया पत बहुती नंजर इस शेत्र लग भाई थी चैसे बता रहे जूती तीन सुचल लगवाई थी तो भूझी तीन सुचल लगवाने के पीछे भी कारण ना रहा हुए बानें एक तो पानिर पुरानी कोई और रंजस थी वह और कुछ नहीं है तो गर गढ़ से क्या के गए गया तो आपको क्या लग रहा है मतलब केट पर गया वो तो कैसी लिए तो मोटर साइकल डरीए कि तो मेरो में बाइब घर है वाँसी लगा दी मार्क अच्छा उसके बरेजवान की गड़ी और प्रफटार कर लिए पुलिस ने बाइब कर ला इसकी साधी हो थी क्या आपके बेटे की पैंतीस साल पर प्रश्ण चार पांसाल साथ परिशंग कर आओ आपके पड़ोसी है जी पकला बखला में रहे रहे हैं वह बहरे रहे हो अम जारे रहे हैं इसा तुमी परबार या रि अरे है तो जानिक भाई बन देख फिर बन को परिवारा लागे अमरों परिवारा लागे दूर के भाई भाई बन जाए है